Welcome to zero Se Genius Tak। इस वीडियो क्विज टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे police exam क्वेश्चन पेपर जैसा gk जीएस के 20 सवालों को। तो आप इस वीडियो क्विज टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा ताकि आपका एक छोटा सा टेस्ट भी हो जाए और आपका ज्ञान भी बढ़े। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को किस नाम से जाना जाता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। भारतीय संसद के ऊपरी सदन को राज्यसभा कहा जाता है। तो आंसर हो जाएगा option number A, Rajya Sabha. Question number 2, राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी होती है? राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 3 वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर 3, वह कौन सा भवन है जहां का अध्यक्ष उस भवन का सदस्य नहीं होता है? वह कौन सा भवन है जहां का अध्यक्ष उस भवन का सदस्य नहीं होता है? आंसर हो जाएगा option number C, Rajya Sabha. Question number 4, क्योंकि राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 4, सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? दिल्ली police exam में यह प्रश्न आया था। सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? सही आंसर हो जाएगा option number A, Arunachal Pradesh, जिसकी राजधानी ईटानगर है। क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? ये सवाल एनटीपीसी एग्जाम में भी आया था और बीएसएफ हेड कांस्टेबल एग्जाम में भी आया था। निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समुद्रगुप्त को। क्वेश्चन नंबर 6, आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? बहुत अच्छे सवाल हैं। आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वित्त मंत्रालय के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 7, 50 रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं?
पचास रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गवर्नर का होता है। आरबीआई गवर्नर का उस पर हस्ताक्षर होता है। पचास रुपए के नोट पर आरबीआई गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। क्वेश्चन नंबर एट, इनमें से किसकी मूर्ति भारत में सबसे ऊंची मूर्ति है? इनमें से किनकी मूर्ति भारत में सबसे ऊंची मूर्ति है? क्वेश्चन ये भी हो सकता है, भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? आंसर हो जाएगा option number C, Sardar Patel की, गुजरात में। आगे सवाल है, किस नदी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा बांध बना हुआ है? यह भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। किस नदी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध यानी कि भाखड़ा बांध बना हुआ है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सतलुज नदी। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राज्य मार्ग हैं? भारत में कुल कितने एनएच हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 228 से अधिक। आगे सवाल है, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे और करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? सही आंसर हो जाएगा option number B, Dada Saheb Phalke. Question number बारह, भारत में शिक्षा है एक, भारत में शिक्षा है एक, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मूलभूत अधिकार। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर चौदह, वृक्ष के बचाव से संबंधित चिपको आंदोलन के कौन प्रेरणा मतलब हीरोज थे? ओके, वृक्ष के बचाव से संबंधित चिपको आंदोलन के कौन प्रणेता थे, अभिनेता थे? ओके, प्रणेता थे, अभिनेता थे। क्वेश्चन क्लियर है। वृक्ष के बचाव से संबंधित चिपको आंदोलन के कौन प्रणेता थे? तो आंसर हो जाएगा option number B, Sunderlal Bahuguna. Question number पंद्रह, भारत के किस राज्य का लोक नृत्य भारतनाट्यम है? भारत के किस राज्य का लोक नृत्यम भारतनाट्यम है? भारत के किस राज्य का लोक नृत्य भारतनाट्यम है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु। और अक्सर ये आपके एग्जाम में आता है। आगे सवाल है, भारत की राजधानी दिल्ली के विजय घाट पर किस फ्रीडम फाइटर का समाधि स्थल है? भारत की राजधानी दिल्ली के विजय घाट पर किस फ्रीडम फाइटर का समाधि स्थल है? स्वतंत्रता सेनानी का समाधि स्थल है। आंसर हो जाएगा option number B Lal Bahadur Shastri ji की। आगे सवाल है, भारत में किस वर्ष भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की स्थापना की गई? सीआरपीएफ एग्जाम में ये सवाल आया था। भारत में किस वर्ष भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की स्थापना की गई? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1990 ईस्वी में। आगे सवाल है, निम्न में से किस वर्ष एक सलाहकारी संस्था के रूप में योजना आयोग का गठन किया गया? निम्न में से किस वर्ष एक सलाहकारी संस्था के रूप में योजना आयोग का गठन किया गया? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 15 मार्च 1950 को। क्वेश्चन नंबर 19, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1 सितंबर 1956 ईस्वी को। Question number 20, Kaziranga national park Bharat के किस राज्य में स्थित है? ये सवाल पिछले पुलिस वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखे थे तो अभी देख लीजिए, आपका ज्ञान बढ़ जाएगा। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी असम। आपके लिए एक सवाल है, निम्न में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और आपको वीडियो पसंद आया तो आप अपने मित्रजनों में शेयर भी कर सकते हैं। आप हमारे साथ रेगुलर रहिए। आगे जो 50 क्वेश्चंस वाले वीडियो क्विज टेस्ट होंगे उससे आप जरूर खेलिए, जिससे आपका कॉन्फिडेंट बढ़ेगा। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।